हेलो हाय दोस्तों, welcome back to Udaan digital. यदि आप क्लास 10th के छात्र हैं और class 9th पास करके क्लास 10th में आ चुके हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। अगले 5 से 7 मिनट केवल आपके लूंगा, वो 5 से 7 मिनट आपकी जिंदगी बदलने वाले 5-7 मिनट होंगे। बस आप एंड तक बने रहना, उसके बाद आप खुद कमेंट करके लिखिएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा और आपके लिए कितना बेनिफिशियल रहा। ठीक है, तो कहानी को शुरू करने से पहले मैं आपके साथ एक छोटी सी कहानी डिस्कस करना चाहूंगा। क्या है वो कहानी, आइए शुरू करते हैं। तो एक बार क्या हुआ, एक लड़का था जो एक किसान के पास नौकरी मांगने जाता है और कहता है कि सर मुझे नौकरी दीजिए। बट वो किसान उसको नौकरी पे नहीं रखता है। बट वो लड़का हार नहीं मानता, बार बार उस किसान के पास जा रहा है और कह रहा है मुझे नौकरी चाहिए। एक दिन किसान उससे कहता है कि मैं आपको नौकरी दे दूंगा, बट आपको मेरी एक शर्त है जो पूरी करनी पड़ेगी, कंडीशन है जो कंप्लीट करनी पड़ेगी, एक टास्क है जो पूरा करना पड़ेगा। क्या था वो टास्क? उस किसान ने उस लड़के से ये कहा, उस किसान ने उस लड़के से कहा कि इस तबेले से एक एक सांड बाहर निकलेगा, एक एक बुल बाहर आएगा, आपको उस बुल की पूंछ पकड़नी है। आपको 3 मौके दिए जाएंगे। कितने मौके दिए जाएंगे? 3। इस तबेले से एक एक बुल आएगा, 3 बुल आएंगे, तीनों बुल में से अगर एक बुल की भी पूंछ आपने अगर पकड़ ली तो आपकी नौकरी पक्की। ठीक है, वो लड़का मान जाता है, बोलता है ठीक है, इस तबेले से सांड आएगा और मैं उसकी पूंछ पकड़ लूंगा। ठीक है, ऐसे करके कहानी शुरू होती है और <clears throat> फिर कहानी शुरू हुई, बंदा टास्क के लिए मान गया। अब होता क्या है कि सबसे पहला बुल बाहर आता है, तबेले से पहला बुल बाहर आता है। वो लड़का देखता है कि बुल आया, पर उसे लगता है ये बुल बहुत खतरनाक है, मोटा तगड़ा बुल दिखा, इसलिए वो डर गया और उसने कहा, उसने कहा कि मेरे पास अभी 2 मौके और हैं, तो इसलिए उसने कहा कि पहला मौका जाने देते हैं। इस पहले बुल को उसने जाने दिया क्योंकि उसके पास 2 मौके और थे। ठीक है, अब ये पहला बुल जा चुका है। दूसरा बुल उस तबेले से बाहर निकला और जैसे ही दूसरा बुल बाहर निकला तो पता चला कि ये तो पहले वाले बुल से भी बहुत खतरनाक है, बड़े बड़े सींग है, अगर एक सींग लग गया तो चीर फाड़ देगा। वो बच्चा फिर डर जाता है, वो लड़का फिर डर जाता है और अगले मौके की तैयारी में लग जाता है कि अगला मौका आएगा फिर हम प्रिपरेशन शुरू करेंगे, फिर उस बुल की पूंछ पकड़ने की कोशिश करेंगे। तो ये बुल भी निकल जाता है। तीसरा बुल जब आता है तो बहुत ही मजे की बात क्या होती है, तीसरा जो बुल होता है वो बहुत ही दुबला पतला सा होता है। अब दुबला पतला सा बुल होता है, बट सबसे मजे की बात उसमें यह थी कि उस बुल की पूंछ ही नहीं थी, उस बुल की पूंछ ही नहीं थी। मतलब केवल उसे ऐसा लग रहा था कि तीसरा मौका उसके पास है, बट एक्चुअल में तीसरा मौका था ही नहीं, क्योंकि उसकी पूंछ ही नहीं है, जो आपको पकड़नी थी वो है ही नहीं। इस तरीके से अपने तीनों मौकों गवा चुका था और शर्त हार चुका था, नौकरी से हाथ गवा चुका, हाथ गवा बैठा था। ठीक है, अब ध्यान समझिएगा, इस कहानी से हमें क्या समझ आता है कि अगर आप भी, अगर आप भी class 9th के स्टूडेंट हैं और 9th पास करके 10th में आ चुके हैं, आपका रिजल्ट आ गया होगा, तो आप में से भी बहुत सारे छात्र यही सोचते हैं कि अभी तो मैंने एग्जाम दिया है, मैं पहले रेस्ट करूंगा, एंजॉय करूंगा, उसके बाद कहीं जून जुलाई से पढ़ना स्टार्ट करूंगा। और जून जुलाई आता है तो फिर सोचता है अभी तो स्कूल स्टार्ट हुए हैं, अभी तो मैं पढ़ना शुरू करूंगा, तो अभी कुछ दिन और एंजॉय करते हैं फिर पढ़ना शुरू करूंगा। पहला मौका वो गवा देता है, दूसरा मौका कठिन होता है और तीसरा मौका जो उसे लगता है कि है पर एक्चुअल में होता ही नहीं है। तो आइए कहानी को शुरू करते हैं। आप लोगों को भी क्या करना है, अगर 10th आपका चूंकि बोर्ड का एग्जाम है, आपकी लाइफ का पहला ये बोर्ड का एग्जाम होगा जिसमें आपका, आपका अच्छा स्कोर करना इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। तो यहां पर क्या होगा, <clears throat> आप अगर जल्दी शुरुआत करेंगे ना, तो अगर चीजें धीरे भी करेंगे, धीरे धीरे भी सीखेंगे तो भी आप जीत जाएंगे। मतलब आपको ये बात बहुत अच्छे पता हो कि रेस में वही बंदा जीतता है जो शुरुआत अच्छे से करता है। जो शुरुआत अच्छे से करेगा वही बंदा रेस में जीतता है। तो आपकी शुरुआत अच्छी होनी चाहिए और इसी शुरुआत को अच्छा करने के लिए हम आपके साथ खड़े हैं। उड़ान डिजिटल और उड़ान एकेडमी आपके साथ हैं। तो Udaan academy offline plus Udaan digital online Sanawad क्षेत्र में आप सभी class 10th CBSE छात्रों के लिए उड़ान एकेडमी लेकर आया है ऑफलाइन प्लस ऑनलाइन बैच। मतलब अब आपको घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, आपको ऑफलाइन class भी यहीं मिलेगी और इस ऑफलाइन class में जो आपको पढ़ाएंगे उसका सारा कंटेंट आपको ऑनलाइन भी आपके मोबाइल पर अवेलेबल होगा। मतलब ट्वेंटी फोर इंटू सेवन कभी भी आप कोई भी टॉपिक कहीं से भी पढ़ सकते हो। आप ऐप पर एग्जाम टाइम में आपको चैप्टर वन रिवीजन करना है, चैप्टर टू करना है, लास्ट चैप्टर करना है, वो सारा रिवीजन आप कभी भी कर सकते हो। आपको तीन महीने में syllabus खत्म करना है, आप तीन महीने में syllabus खत्म कर सकते हो, ये आप पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो आइए चीजों को समझ लेते हैं। एक बात तो क्लियर हो गई, सबसे बड़ा जो फीचर रहेगा ऑफलाइन प्लस ऑनलाइन। मतलब इसका एक बड़ा फायदा क्या है कि अगर आप ऑफलाइन class ज्वाइन करते हैं साहब, तो यकीन मानिए तीन सौ दिन में से आप पूरे तीन सौ दिन class अटेंड नहीं कर पाएंगे। कभी ना कभी ऐसा आएगा कि आपकी तबीयत खराब है, कोई इंपॉर्टेंट वर्क है तो आप class नहीं जा पाए। अब जिस दिन आप class नहीं जाएंगे उस दिन का syllabus आपका छूटेगा, चाहे वो स्कूल हो चाहे आपका कोई कोचिंग हो। बट यहाँ आपको सबसे बड़ा बेनिफिट क्या मिल गया कि यदि आप किसी दिन class नहीं भी आते हैं तो उस class का वीडियो रिकॉर्डेड आपको मिल जाएगा जो आप कभी भी देख सकते हैं। मतलब आपका syllabus एक परसेंट भी छूटना नहीं है। तो आइए आगे डिस्कस करते हैं किस तरीके से हम चीजों को डिस्कस कर रहे होंगे, पूरे साल हम कैसे पढ़ रहे होंगे, कैसे हम हंड्रेड परसेंट रिजल्ट दे पाएंगे। इस चीज को मैं आपको एक समझाने की कोशिश करूंगा और उम्मीद है आप चीजों को समझ पा रहे होंगे, ठीक है। तो पहली चीज तो सबसे पहले आपकी डेली क्लासेस होगी, डेली आपकी जो क्लासेस होगी, ठीक है, वो ऑफलाइन class होगी, ठीक है। ऑफलाइन class आपकी होगी और उस ऑफलाइन class में जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, जो मेरा हाथ से लिखा हुआ नोट्स होगा, उसका पीडीएफ आपको उड़ान डिजिटल के ऐप पर मिल जाएगा। डेली class का पीडीएफ आपको वहां पर मिल जाएगा। मतलब सबसे बड़ा बेनिफिट आपका क्या हो जाएगा, आप class में यहाँ पढ़ने जब आएंगे तो आपका ध्यान लिखने या नोट करने पर नहीं होगा, आप चीजों को बड़े ध्यान से सुन रहे होंगे, टीचर की आवाज जो टीचर बोल रहा है उसको सुन रहे होंगे, उनकी बातों को समझ रहे होंगे, कंटेंट को समझ रहे होंगे, जिससे आप बेहतर चीजों को और बेहतर समझ पाएंगे और आपका जो कंटेंट है वो बेहतर क्लियर हो पाएगा। जो रही बात नोट करने की, तो वो आपके पास पीडीएफ फॉर्म में खुद टीचर के हाथ का लिखा हुआ मिल जाएगा, जो आप घर पे आराम से नोट करके बेहतरीन नोट्स बना रहे होंगे, जो आपके एग्जाम टाइम में और बेहतर तरीके से काम में आएगा। दूसरा, जो मैं यहाँ आपको पढ़ा रहा हूँ, जैसे मैं अभी आपको यहाँ पढ़ा रहा हूँ, तो ये मेरा वीडियो, ये मेरी वीडियो class आपके एप्लीकेशन पर अपलोड उसी दिन हो जाएगी, तो आप कभी भी उस वीडियो को आप किसी भी दिन देख सकते हैं, ठीक है। तो ये एक दूसरा फीचर हो गया कि आपको हमारी हर class का वीडियो रिकॉर्डेड मिल जाएगा, ठीक है। तीसरा, आज आपकी मैंने एक class ली, मैंने आपको एक टॉपिक पढ़ाया, उस टॉपिक से रिलेटेड 10 क्वेश्चन डेली, उस टॉपिक से रिलेटेड 10 क्वेश्चन डेली आपको टेस्ट के फॉर्म में मिल जाएंगे, जिसमें आपका ऑब्जेक्टिव पोर्शन जो है वो अच्छे से कवर हो रहा होगा। और एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि जब हमारा कोई चैप्टर खत्म हो जाएगा, जब कोई चैप्टर, कोई यूनिट कंप्लीट हो जाएगी, तो उस यूनिट से पिछले 10 साल में CBSE ने कितने क्वेश्चन और कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे हैं, उन चीजों को हम डिस्कस करेंगे, जिससे आपको ये पता चलेगा कि CBSE का क्वेश्चन पूछने का तरीका क्या है, उसका पैटर्न क्या है, कैसे वो क्वेश्चंस पूछता है, जिससे आप अपना स्कोर बेहतर कर पाएंगे। आप एग्जाम देने से पहले आपको पूरा क्लियर होगा कि पेपर में कैसी चीजें देखने को आपको मिलने वाली है, जिससे आप बेहतर आपका रिजल्ट दे पाएंगे। अब <clears throat> सबसे अच्छी बात है, क्लास 10th का बच्चा क्या चाहता है। क्लास 10th के कई बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि सर मैं एनसीईआरटी पढ़ूं, मैं एनसीईआरटी पढ़ूं या आरडी शर्मा की बुक पढ़ूं या फिर आर एस अग्रवाल की बुक पढ़ूं। तो आप सभी की इस समस्या का समाधान लेकर हम आए हैं, और समाधान क्या है, चीजों को थोड़ी ध्यान समझिएगा। देखो होता क्या है क्लास 10th में, क्लास 10th में सबसे पहली कहानी कि जो एनसीईआरटी का बुक है और जो एग्जाम्पलर है, इससे लगभग लगभग आपका 80% syllabus आता है। एग्जाम में 80% आपके यहां से आ सकते हैं। मतलब आप एनसीईआरटी और एग्जाम्पलर बहुत अच्छे से पढ़ते हैं, कोई चीज छोड़ते नहीं है, तो आपके 80% यहां से बन जाने हैं। बट फिर भी 20% कहां जाएगा, तो 20% जो syllabus है वो आरडी शर्मा और आर एस अग्रवाल जैसे रेफरेंस बुक से आता है। अब कहानी ये समझ में आई कि सर इसका मतलब तो ये हो कि हमें एनसीईआरटी भी पढ़ना पड़ेगा और आरडी शर्मा और आर एस अग्रवाल भी पढ़ना पड़ेगा। तो बिल्कुल ऐसा नहीं होगा, अब तक ऐसा होता था, पर इस साल से आप सभी के लिए एक बहुत अच्छी बुक हम लेकर आए हैं। वो बुक क्या होगी आगे हम डिस्कस करेंगे। पहले ये समझ लो कि अगर आपको 100% लाना है तो सब चीजें पढ़नी पड़ेगी। सर 80% एनसीईआरटी syllabus होता है और 20% आरडी शर्मा और आर एस अग्रवाल से होता है। मतलब हमें 100% स्कोर करना है बोर्ड में तो हमें सारी चीजें पढ़नी पड़ेगी। अब इन सारी चीजों का जो समाधान है वो है उड़ान डिजिटल का बुक, उड़ान एकेडमी का अपना बुक जो है पीडीएफ फॉर्मेट में, उड़ान डिजिटल का अपना एक बुक है पीडीएफ फॉर्मेट में, उड़ान डिजिटल के ऐप पर, ये देखिए हमारे ऐप का लोगो है। आप अगर प्ले स्टोर पर Udaan digital Sanawad, Udaan digital Sanawad अगर प्ले स्टोर पर डालते हैं तो आपको ये लोगो वाला एक ऐप मिल जाएगा, इसको आप डाउनलोड करें। वहां पर आपको क्लास 10th CBSE का एक कोर्स मिलेगा, उसमें आपको पूरा पीडीएफ बुक बिल्कुल फ्री मिल जाएगा, चैप्टर वाइज पीडीएफ बुक। और इस बुक की सबसे बड़ी खासियत क्या है, ये बुक अपने आप में इन इन चारों बुक को कवर किए हुए है। मतलब इस बुक को अगर आप पढ़ते हो, अगर आप हमारी बुक को पढ़ते हो तो इस बुक से आपकी सारी बुक्स का कंटेंट कवर होगा, मतलब वहां से बाहर कुछ भी नहीं है। तो आपको अलग अलग बुक्स परचेस करने की खरीदने की रिक्वायरमेंट नहीं है, आप उस एक बुक से ही हमारी उड़ान डिजिटल जो बुक है उसका कंटेंट अगर कवर करते हो तो चीजें आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगी। तो उम्मीद है आपको चीज़ें समझ में आई होगी और आप भी आपके जो तीन मौके हैं जो मैंने कहानी के थ्रू आपको समझाए थे, पहला मौका जो आपका शुरू हो रहा है, अगर आप इस मौके को चूक जाते हैं तो अगला मौका फिर आपको मिलेगा, बट वो थोड़ा सा कठिन होगा। अगर आप आज हमारे साथ शुरुआत करते तो आपके लिए चीजें आसान होगी। आज अगर आप नहीं करते तो अगले दो महीने बाद आप हमसे जुड़ेंगे, तब आपके लिए चीजें थोड़ी सी कठिन हो जाएगी। और कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं क्लास 10th में जो एग्जाम टाइम में कोचिंग ज्वाइन करते हैं, तो उन बच्चों को ऐसा लगता है कि हमारे पास मौका है, पर एक्चुअल में वो मौका होता नहीं है। तो अगर आप 100% स्कोर करना चाहते हैं 10th board में, अब तक जो भी आपने पढ़ा, जैसे भी पढ़ा, मैटर नहीं करता, आप टॉपर थे class के या लोअर थे, मैटर नहीं करता, पर अगर आज आप हमारे साथ जुड़ रहे हैं तो यकीन मानिए सेशन के एंड तक, एग्जाम के पहले आपको उस लेवल तक पहुंचा देंगे कि आप खुद, आपके अंदर से आपको लगेगा कि मैं 100% स्कोर करूंगा और आप करेंगे। तो यदि आप अधिक जानकारी चाहते हैं तो आपको नीचे स्क्रीन पर एक डिटेल चल रही है, एक पट्टी चल रही है, उसमें आपको हमारी कोचिंग का एड्रेस, इंस्टीट्यूट का एड्रेस, वहां पर आपको एक नंबर मिल रहा है व्हाट्सअप नंबर, जिस पर आप इंक्वायरी करना चाहे तो कर सकते हैं, या फिर एड्रेस पर आकर आप इंक्वायरी कर सकते हैं, डिटेल आप यहाँ से ले सकते हैं, या फिर ये जो नंबर चल रहा है इस नंबर पर आप हमें, इस नंबर पर आप हमें कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सअप कर सकते हैं, आपको सारी चीज़ें आपकी क्लियर की जाएगी। तो हमारा न्यू बैच ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो जल्द से जल्द आप ज्वाइन करें। जितना आप डिले करते हैं आप अपना मौका छोड़ रहे हैं, दूसरे मौके की तैयारी में है, और अगर दूसरा भी छोड़ते हैं तो आप तीसरे मौके की तैयारी में रहते हैं, जो कि एक्चुअल में होता ही नहीं, आपको चीज़ें समझ में आ चुकी है। तो चलिए मिलते हैं अपनी अगली class में, और इस साल टॉप करना है, यही हमारा उद्देश्य रहेगा। आप इस साल 100% टॉप करेंगे। तो मिलते हैं अपनी अगली class में। Thank you.